आज आप लोगों का साथ मज़ेदार यम्मी Paneer Recipe शेयर करूंगी, जिसे आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। आज हम बिना लहसुन, बिना प्याज, बिना पनीर मसाला से तैयार करेंगे। रेस्टोरेंट से भी बढ़िया बनकर तैयार होंगे। आई होप आप लोगों को रेसिपी बहुत पसंद आएगी। इसी तरह एक बार ज़रूर ट्राई।
हाय एवरीवन, जय जगन्नाथ। Mammis Kitchen में आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत। चलिए आज का रेसिपी शुरू करते हैं। आप लोगों को मेरे रेसिपी अच्छा लग रहा है तो चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हम एक लीटर दूध लेंगे, उसे हम छान कर कढ़ाई में डाल लेंगे। यहाँ पर देख पा रहे, अब हमें गैस का फ्लेम ऑन कर लेंगे और लो फ्लेम पे इसे हमें उबाल आने देंगे। जब दूध में अच्छी तरह उबाल आए, यहाँ पर देखिए हमें एक हरी मिर्च बारीक बारीक काट कर डाल लेंगे और साथ साथ हमें one four tablespoon chilli flakes और मुट्ठी भर धनिया इसे हम बारीक बारीक काट कर डाल देंगे और साथ में हमें दो पिंच नमक। यहाँ पर देखिए इसे हमें अच्छी तरह स्टर कर लेंगे और थोड़ी सी भी जीरा ऐड कर लेंगे, इसमें फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। सारे चीज़ इसे हमें थोड़ी देर के लिए उबालेंगे। फिर यहाँ पर देखिए हमें एक ग्लास में टू टेबलस्पून विनेगर और एक कप पानी इसे हमें अच्छा से मिलाकर डाल लेंगे। जैसे हम पनीर के लिए दूध फाड़ते बिल्कुल वैसे ही हम इसे फाड़ लेंगे। यहाँ पर देख पा रहे दूध अच्छी तरह से फट चुकी। यहाँ पर हम इसे एक दो बार स्टर कर लेंगे। फिर हमें एक स्ट्रेनर का ऊपर इसे हमें छान लेंगे। जैसे हम पनीर प्रोसेस तैयार करते बस उसी तरह हम यहाँ पर फॉलो करेंगे। यहाँ पर देखिए बस इसे हमें स्ट्रेनर का ऊपर एक कॉटन कपड़ा रखकर डाल देंगे। फिर इसे हमें थोड़ी सी नॉर्मल पानी से इसे हमें अच्छी तरह धो लेंगे। देखिए यहाँ पर इसे हमें अच्छी तरह से निचोड़ लेंगे और ये क्विकली भी बनता है। देखिए यहाँ पर हमें इसे हाथ से थोड़े से घुमा लेंगे और इसका जो पानी सारे निचोड़ जाए। अब हमें एक ऐसे बाउल लेंगे। यहाँ पर देखिए फिर इसे हमें पनीर को अच्छे तरह खोलकर अच्छे से स्प्रेस कर लेंगे और इसे सेट होने के लिए फ्रिज में दस मिनट के लिए रेस्ट होने देंगे। यहाँ पर देखिए तब तक हमें एक कढ़ाई में थोड़ी सी पानी गर्म कर लेंगे। फिर साथ में हमें थोड़ी सी काजू, दो करी पत्ता, एक हरी मिर्च, हाफ टेबल स्पून जीरा और साथ साथ देखिए आधा इंच अदरक।
और वन फोर टेबल स्पून हम मगज, one four tablespoon pumpkin seed और चार काली मिर्च और साथ में चार लौंग, चार ग्रीन इलायची, साथ में एक टमाटो। इसे हमें पानी में डालकर दो मिनट उबाल लेंगे और पानी थोड़ी सी कम हो जाए। यहाँ पर देखिए मैंने दालचीनी डालने के लिए भूल गई थी, लास्ट में थोड़ी सी दालचीनी डाल दी। अभी यहाँ पर इसे हमें थोड़ी सी ठंडा कर लेंगे। जब भी थोड़ी सी ठंडा हो जाए इसे जार में डालकर हाफ टेबल स्पून हमें धनिया पाउडर ऐड कर लेंगे और इसे पीस कर एक स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेंगे। यहाँ पर देख पा रहे बस इसी तरह पेस्ट बन जाए। फिर हमें गैस पे कढ़ाई रखकर गर्म होने देंगे। कढ़ाई अच्छी तरह से गर्म हो जाए हमें थ्री से four tablespoon vegetable oil डाल लेंगे। ऑयल को अच्छी तरह गर्म होने देंगे। ऑयल जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए दस से पंद्रह करी पत्ता और दो पिंच हींग डालकर इसे अच्छी तरह भून लेंगे। और ये देखिए इसमें बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है, रेस्टोरेंट से भी बढ़िया फ्लेवर आता है। यहाँ पर देखिए हमें जो मिश्रण बनाए थे काजू और टमाटो वगैरह, इसे हमें यहाँ पर ऐड कर लेंगे और साथ में जार धोकर थोड़ी सी पानी डालकर इसे हमें लो फ्लेम पे दो मिनट के लिए इसे कवर कर लेंगे। देखिए यहाँ पर हमें फ्रेश टू टेबल स्पून दही, जो फ्रेश दही डाल लेंगे, इसमें बढ़िया सा टेस्ट आता है। यहाँ पर देखिए जब दही डाले इसे पाँच मिनट करीब इसे स्टर करते रहे, नहीं तो दही फट जाता है। बस इतना ध्यान दीजिए। यहाँ पर देखिए पाँच मिनट करीब इसे हमें लो फ्लेम पे इसी तरह स्टर कर लेंगे। जब दही अच्छी तरह कुक हो जाए फिर हमें इसे पाँच मिनट के लिए कवर कर लेंगे। तब तक देखिए यहाँ पर हमें जो पनीर को सेट होने के लिए रखी थी इसे हमें इसी तरह पीसेस में काट लेंगे। देख पा रहे बढ़िया सा मसालादार हमारा पनीर पीसेस भी बनकर तैयार हो चुकी। देखिए इससे भी आप चाहे तो इसी तरह भी एंजॉय कर सकते, बहुत अच्छा लगता है। और फिर देखिए यहाँ पर हमारा जो पनीर का ग्रेवी तो सॉरी हमारा जो मसाला थोड़ी सी इसे ठीक हो जाए तब तक के लिए इसे हमें पकाते रहेंगे। यहाँ पर देखिए मसाला में जब भी ऑयल सेपरेट हो जाए तब तक के लिए हम इसे पकाएंगे। जब ऑयल अच्छा तरह से सेपरेट हो जाए फिर हमें एक गिलास करीब पानी ऐड कर लेंगे और पानी डालने के बाद इसे अच्छी तरह मिला लेंगे। फिर हमें वापस दो मिनट के लिए इसे कवर कर लेंगे। देखिए अभी देखिए ग्रेवी में अच्छी तरह से उबाल आ चुकी।
यहाँ पर हमें वन फोर टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर और वन फोर टेबल स्पून हल्दी पाउडर और थोड़ी सी हमें नमक ऐड कर लेंगे। पहले हमें पनीर में भी नमक ऐड की थी, इसीलिए हम थोड़ी सी नमक ऐड कर लेंगे। फिर हमें वन टेबल स्पून कसूरी मेथी इसे हाथ से क्रश करते हुए डाल लेंगे, इसमें बढ़िया सा फ्लेवर आता है। फिर इसे हमें उबाला आने के लिए छोड़ देंगे। जब भी ग्रेवी में अच्छी तरह से उबाला आ जाए वापस हमें जो पनीर पीसेस काट कर रखे थे इसे डालने के बाद तुरंत हमें बारीक कटा हुआ हरी धनिया पत्ता इसे हम डाल लेंगे और इसे कवर करते हुए और दो सेकंड लो फ्लेम पे पकाएंगे। अब देखिए कवर हटाकर हम लास्ट में थोड़ी सी क्रीम, देखिए इसे फ्रेश क्रीम डालें, आप लोगों का पास है तो इसे डालें, नहीं तो आप ऐसे भी एंजॉय कर सकते हैं, ऐसे भी बहुत अच्छा लगता है। फिर लास्ट में मैंने थोड़ी सी बटर भी ऐड कर ली, इसमें टेक्सचर बहुत बढ़िया आता है और मुंह में थोड़ी सी इसे यम्मी टेस्ट आता है। यहाँ पर देखिए हमारा जो पनीर ग्रेवी बनकर तैयार हो चुकी।
आप लोग यकीन नहीं कर पाओगे कि आप लोग इसी तरह घर पे बिल्कुल रेस्टोरेंट से भी बढ़िया बनकर तैयार की। आप लोगों को यकीन नहीं होंगे। आप लोग जब भी एक बार इसे ट्राई करेंगे तब भी आप लोगों को यकीन आएगा। सच्ची में ये बहुत ही यम्मी रेसिपी। देखिए हमें तो इसे डोसा का साथ एंजॉय करने वाले, आप लोग चाहे तो इसी तरह बनाकर रोटी, राइस, चपाती, पराठा का साथ एंजॉय कर सकते। एक बार आप लोग ज़रूर बनाइए और कैसे लगे मुझे कमेंट में लिखिए। आप लोग चाहे तो इसी तरह बिना लहसुन प्याज से भी बना सकते और पनीर मसाला भी ऐड कर सकते। मैंने इसे बिल्कुल रेस्टोरेंट से भी बढ़िया बनाकर आप लोगों को सिखाया। आप लोग जब भी एक बार बनाएंगे तब मालूम पड़ेगा। एक बार बनाए फिर मुझे कमेंट में ज़रूर लिखे आप लोगों का रेसिपी कैसे बनी। मुझे भी अच्छा लगेगा ताकि मैंने जो रेसिपी सिखाया आप लोग एक बार इसी तरह बनाइए और कैसे लगे मुझे ज़रूर ज़रूर कमेंट में बताएं। देखिए हमें तो इसी तरह बनाकर एंजॉय कर लूँ, आप लोग भी जल्दी जल्दी बनाइए, एंजॉय करें और कैसे लगे मुझे कमेंट में लिखिए। Take care, bye bye.